अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो वीडियो है एक भाई के घर से है, जहाँ पे हम कुछ पेयर्स देखेंगे, नाइन पेयर्स जो अवेलेबल है Sale के लिए HIGHFLYER ROLLER में, ठीक है। तो भाई के पास भी सेम इशू है बारिश वाला, जिसकी वजह से भाई के घर के काफ़ी अच्छे वाले Kabootar यहाँ आप देखेंगे, सारे बड़े उनके घर के ब्रीडर पेयर्स देखेंगे आप, ठीक है। तो ये जैसे देख सकते हैं ये फर्स्ट वाला पेयर है यहाँ पे, और भाई का जो नंबर है ऊपर टाइटल में दे दिया गया है। डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे आप उनसे बात कर सकते हैं और जानकारी हासिल कर सकते हैं। और Delivery भी भाई काफ़ी सारी जगहों पे हो जाएगी, तो आप डायरेक्टली भाई से अगर पूछ लेंगे तो आपको बता देंगे। मेनली कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और फिर उड़ीसा, मुंबई, ऐसी जगहों पे भाई Delivery पॉसिबल हो जाएगी डिस्ट्रिक्ट्स में सारे। ये सेकंड वाला पेयर है भाई के पास, और आज मैंने भाई मेक श्योर किया है कि स्क्रीन के नीचे कॉर्नर में नंबर दे दूँ। कल वीडियो पे भाई मिस हो गया था, तो यहाँ पे इस तरीके से दे दिया गया है। और जिन भाइयों ने कल का वीडियो नहीं देखा, मैं आपको फिर से एक बार रिपीट कर दूँ कि हम 50,000 सब्सक्राइबर्स पे 50 Kabootar का गिव अवे कर रहे हैं। तो वो कबूतरों के गिव अवे में एंटर करने के लिए पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके साथ साथ वीडियो के नीचे कमेंट करिए। तो कोई रैंडम 10 या 15 वीडियोस में देखा जाएगा, जो लोगों के वीडियोस के नीचे कमेंट रेगुलर रहेंगे, 50 विनर्स को चूज़ करके या तो उनको 50 सिंगल Kabootar दे दिए जाएंगे या 25 विनर्स को चूज़ करके उनको 25 पेयर्स दिए जाएंगे HIGHFLYING Kabootar के। तो ये थर्ड वाला पेयर है यहाँ पे भाई, तो जो भी भाई लेना चाहते हैं इस पेयर को भी ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा पेयर है भाई, ठीक है, जैसा आप देख सकते हैं आपके सामने, ये देखिए भाई। तो ये भी पेयर है यहाँ पे भाई के पास। तो जो भी भाई लेने में इंटरेस्टेड है, भाई से आप डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे आप बात कर सकते हैं। भाई का नंबर ऊपर टाइटल में दे दिया गया है। भाई ये फोर्थ वाला पेयर है यहाँ पे, काफ़ी अच्छी क्वालिटी में भाई ये पेयर आया हुआ है। इनकी आंख और बाकी सारी चीज़ बहुत ज़बरदस्त है भाई, और मेल तो बहुत ही ज़्यादा बड़े साइज़ में है। तो जो भाई लेना चाहते हैं इस पेयर को डेफिनेटली आप ले सकते हैं। ब्रीड के लिए काफ़ी अच्छे ब्रीडर Kabootar है भाई के घर के, ठीक है। वाइट चोंच इनकी पूरी, वाइट नोक, वाइट पंजे, नाखून जैसा देख सकते हैं आप। और कलर भी आप देखिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ब्राउन कलर में आया हुआ है ये पेयर। तो जो भी भाई लेंगे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। ये कलर काफ़ी ज़्यादा भाई इन डिमांड होता है, क्योंकि ये एकदम से मार्केट में आता है, फिर ये भाई काफ़ी दिनों तक दिखता नहीं है कलर ये, इसके हिसाब से भाई, ठीक है। तो भाई यहाँ पे ये एक और पेयर है, ये भी बहुत अच्छा पेयर है भाई, जैसा आपके सामने आप देख सकते हैं ये वाला। और काफ़ी एक्टिव है भाई, भाई के घर के सारे Kabootar. ऐसा नहीं है कि कोई भी तरीके से बीमार है या फिर उनकी तबीयत ख़राब है, कोई भी तरीके से नहीं। आप देख सकते हैं एक्सट्रीमली एक्टिव Kabootar है भाई के, और बिल्कुल रेडी है भाई उड़ के भागने के लिए। तो खुले Kabootar है भाई के।
जैसा आप देख सकते हैं आपके सामने। स्टैंडिंग देखिए भाई कबूतरों की, बहुत ही शानदार। जिस तरीके से देख सकते हैं आप, एकदम एक्टिव कबूतर है। और इसी तरीके से ये फिफ्थ वाला फेयर कंप्लीट होता है यहाँ पे। तो जो भी भाई चैनल पे न्यू है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करिए भाई। और इंशाल्लाह कोशिश है कि जल्द से जल्द आपको अच्छे से अच्छे कबूतर बताए जाएं। तो यहाँ पे जैसा देख रहे हैं आप, ये भी छापदार में पेड़ आया हुआ है भाई। और सारे पेयर्स भाई रोलर पेयर्स है, क्योंकि HYDERABAD में ज़्यादातर शौक़ लोगों को रोलिंग कबूतरों का ही है। तो मार्केट में अभी ज़्यादा रोलिंग कबूतर ही निकल रहे हैं बाहर। तो ये कंटिन्यू रोल जो करते हैं कबूतर, उनको बटरफ्लाई रोलर बताया जाता है। तो उनके मैं वीडियोस जब भी डालता हूँ मेंशन कर देता हूँ। ये रोलर कबूतर से शुमार ये है कि ये हवा में जाके एटलीस्ट एक से दो पलटी तो कंपलसरी मारते हैं भाई, ठीक है, जब ये उड़ते रहते हैं। तो वो हिसाब में भाई ये रोलर कबूतर है। कंटिन्यू रोल करने वाले कबूतर ये नहीं है भाई, ठीक है, वो बटरफ्लाई रोलर्स में आते हैं भाई। ये सेवन्थ वाला पेयर है, जैसा आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी में। आप देखिए साइज़ देखिए कबूतरों का। तो ये भी सारे भाइयों के पास है। तो ये भी काले सर वाले कबूतर है, छापदार टाइप में। तो जो भी भाई लेना चाहते हैं इनको भी ले सकते हैं। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई रोलिंग की वीडियो ऐड करिए, वीडियो जब आप बनाते हैं साथ में। तो भाई जब भी वीडियो बनाते हैं तो काफ़ी टाइट शेड्यूल पे विज़िट होता है किसी भी भाई के घर पे, और जब कबूतर को उड़ा के पर्सनली ठहर के फिर उसका वीडियो बनाना काफ़ी मुश्किल होता है। तो इसी की वजह से रोलिंग का जो वीडियो है, जिस भी भाई के पास अगर कभी वो फ्री टाइम में रिकॉर्ड कर लेते हैं वीडियो, तो वो पोस्ट किया जाता है साथ में भाई के पास। भाई ये जैसा देख सकते हैं आप, ये एक पेड़ है यहाँ पे। तो इस ये पेड़ नंबर एट है, कासनी में ये जोड़ा आया हुआ है, काफ़ी अच्छे कलर में है भाई, ठीक है। तो जो भी भाई लेना चाहते हैं ये पेड़ को तो डेफिनेटली मैं रिकमेंड कर रहा हूँ आपको, ये पेड़ लीजिए, काफ़ी अच्छा पेड़ आया हुआ है भाई, ठीक है। आँख देखिए, बाकी सारी चीज़ बहुत अच्छा पेड़ है भाई, ठीक है, कंफर्म सेट Breeding पेड़ है। तो जो भी भाई लेना चाहते हैं इस पेड़ को तो डेफिनेटली आप चूज़ कर ही सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छी क्वालिटी में ये पेड़ आया हुआ है। राइट साइड वाला मेल है और लेफ़्ट साइड वाली आप देख सकते हैं छापदार टाइप में फ़ीमेल आई हुई है कासनी कलर में। तो ये हमारा एट्थ वाला पेड़ है। इसके बाद शायद हम एक और पेड़ देखेंगे, नाइन पेड़्स है। तो ये पेड़ तो भाई काफ़ी तेज़ है। तो ये पेड़ है भाई, ये इतने ही सेकंड के बाद भाई पेड़ निकल के भाग गया।